और अब बात करेंगे Oman में बंधक बनाई गई महिला दीपिका की, जो कि सकुशल bhilai लौट आई है। News18 से बातचीत में महिला ने बताया कि उसने Oman में आठ महीने में कैसे अत्याचार सहे। उसने बताया कि Oman में अभी भी कई महिलाएं फंसी हुई हैं। अत्याचारों से तंग आकर कुछ महिलाएं छत से भी कूद गई हैं, जिससे उनकी जान चली गई। उसने बताया लड़कियों को झूठ बोलकर वहां ले जाया जाता है और वहां पर बेच दिया जाता है। उसने भारत सरकार से उन महिलाओं की मदद करने की गुहार लगाई थी और उसने प्रदेश सरकार और वैशाली नगर विधायक को भी धन्यवाद दिया, जिनकी कोशिशों से वो Oman से सकुशल अपने वतन लौट सकी है।
Oman में बंधक बनाकर रखी गई दीपिका अब सकुशल भारत लौट आई है और आप देख सकते हैं कि दीपिका हमारे साथ में मौजूद है, उनसे बातचीत करेंगे। दीपिका जी, कितना कठिन ये दौर था और किस तरह से उस दौर को पार करते हुए आप भारत पर वापस आई?
मैं तो बहुत हिम्मत करी हूँ अपनी फैमिली की वजह से, विधायक सर जी की वजह से, और मैडम ने भी मेरा सपोर्ट किया। सबसे ज़्यादा तो मीडिया वाले को, मैं सभी मीडिया वाले को धन्यवाद करना चाहूँगी। मैं जिनके वजह से यहाँ खड़ी हूँ, अपने बच्चे अपने पति के पास, और सबसे ज़्यादा मैं वो भैया क्या नाम है उनका, मिश्रा जी को, अगर वो मेरे हस्बैंड के सपोर्ट में खड़े नहीं होते, विधायक सर जी के पास वो गए नहीं होते, मेरी तकलीफ़ उन्हें बताए नहीं होते, तो मैं यहाँ इंडिया पे तो नहीं आई होती। बंधक उन्होंने इसलिए बना के रखा था मुझे घर के बाहर, मतलब घर से ना निकल पाऊँ, ताकि मैं कंप्लेन ना कर पाऊँ। वो ये भी डर में थे कि कंप्लेन कर दूँगी, इन्हें मारा, इसको मारा पीटा गया, अब इसको इतना टॉर्चर किया गया, तो ये घर से निकल के भग के तो कंप्लेन करेगी करेगी। इस वजह से मुझे घर के अंदर ही कैद करके रखे, मेरा वाईफाई पूरा काट के रख दिए थे।
कब से बंधक बना के रखे थे और किस किस तरह से टॉर्चर किया जाता था?
टॉर्चर ये किया जाता था छोटी छोटी कामों को लेकर के। मैं जिस काम के लिए गई हूँ वो काम में तो मेरा था ही नहीं, फिर भी मैं वो काम करती, अगर उसमें थोड़ी सी भी गलती हो गई तो मुझे बहुत गाली गलौज किया जाता था। सीधा धमकी भी ये भी दिया, तेरे पैसे से ये काटेंगे, तेरे सैलरी ये करेंगे, हाँ तेरा बहुत चर्बी चढ़ गया है। गाली गलौज भी काफ़ी गंदी गंदी थी जो मैं बता नहीं सकती मीडिया को।
लेकिन सवाल ये उठता है कि भारत से आप Oman तक का सफ़र तय करें, लेकिन गए कैसे, ये प्रोसेस कैसे हुआ और क्या आपको बहला फुसला कर ले गया था कि अपनी मर्जी से?
नहीं, मैं पहले तो अपनी मर्जी से मैं जाने को रेडी थी, क्योंकि अच्छी सैलरी तीस से चालीस हज़ार तक की सैलरी कुकिंग का मिल रहा है। मैं बोली एक लेडी से काफ़ी छोटे घर है, काफ़ी छोटे घर ये भी बोला गया। जब वहाँ गई तो मुझे पता चला कि इतने बड़े घर है, इतनी बड़ी फैमिली है, मुझे झूठ क्यों बोले। तो बोलते अभी आ तो गई हो तो कुछ कर नहीं जा सकता, जाना चाहती तो पैसा भरो और जाओ।
मस्कट में भी एक महिला से मुलाकात हुई थी।
हाँ, एक महिला जो थी वो अब्दुल्ला की बहन ही है।
ये अब्दुल्ला कौन था?
ये अब्दुल्ला हैदराबाद का ही है, जो लड़कियों को भेजा भेजता अपने इंडिया से।
वो भेजता है इंडिया से लड़कियों को, काफ़ी अच्छी तसल्ली देता है। उसके बाद वो इंडिया भेजता है और लोगों से दो लाख रुपए लेता है, जिसके घर में लड़कियां देता है। मस्कट इंडिया से पूरे लड़की जितने बहुत सारी लड़कियां गई, वो करीबन बेंगलोर से एक लेडीज़ को भेजा है, हैदराबाद से भेजा है, पंजाब से भेजा है, बहुत सारी लड़कियों को भेजा है भेजने के लिए।
तरह से इनकी दास्तां रही थी, किस तरह से इनको प्रताड़ित किया जा रहा था और ये भारत की वापसी कैसी हुई है। इनकी ये चाहत है कि जो Oman में और भी करीब 50 जो महिलाएं जो फंसी हुई हैं उनको भी जल्द से जल्द भारत लाने की कवायद होनी चाहिए। News18 Chhattisgarh के लिए भिलाई से मिथिलेश ठाकुर।